जल सेवा परिचय। इस पाठ में हम जल सेवा व्यवस्था एवं संबंधित प्रक्रियाओं से परिचित होंगे। वाटर सर्विस यानी जल सेवा कनेक्शन Water Supply यानी जल आपूर्ति व्यवस्था का महत्वपूर्ण एक अंग है। ये अध्याय के अंत में आप वाटर सर्विस यानी जल सेवा कनेक्शन समझेंगे कि किस प्रकार पानी स्रोत से निजी घरों और इमारतों में पहुंचाया जाता है। पहचाने की जल सेवा प्रक्रिया स्रोत के निजी या सार्वजनिक होने पर निर्भर करती है। वाटर सर्विस यानी जल सेवा कनेक्शन में प्रयोग होने वाले पाइपों से परिचित हो जाएंगे। जल सेवा जल वितरण व्यवस्था का वो अंश है जिसमें प्लम्बर यानी नलसाज पूरी तरह शामिल होते हैं। जल वितरण व्यवस्था में इससे पहले के चार कदम स्रोत, शोधन, रखाव और वितरण है, जो मुख्य तौर पर नगर पालिका के अंतर्गत आते हैं। जल वितरण की बुनियादी प्रक्रिया इस प्रकार समझी जा सकती है। पानी को स्रोत से इमारत या घर तक लाने के बाद उसे पाइपों द्वारा घर के अंदर पहुंचाना होता है। इस कदम को जल सेवा कहा जाता है। जल सेवा पाइपों के उस समूह को कहा जाता है जो पानी के मुख्य पाइप से इमारत या घर के अंदर लाते हैं। जल सेवा सार्वजनिक अथवा निजी जल स्रोत से जुड़ी हो सकती है। सार्वजनिक जल स्रोत को सिटी मेन कहा जाता है। ये वो पाइप होते हैं जो शहर के अंदर एवं नगर पालिका के तहत हर इमारत एवं घर तक पानी लाया जाता है। निजी स्रोत आमतौर पर कुएं के रूप में होते हैं। हमें इन स्रोतों से जल को घरों और इमारतों तक ले जाना है। हम ये कैसे करें? आइए अब इन दोनों प्रक्रियाओं को विस्तार में समझें। सार्वजनिक वितरण व्यवस्था से जोड़ना। सार्वजनिक कनेक्शन में जल सेवा की व्यवस्था वाटर मेन या कुएं से इमारत तक पानी ले जाने वाले पाइपों के समूह द्वारा की जाती है।
ये पाइपों का पहला समूह होता है जो पानी को इमारत के अंदर लाता है। शहर के विभिन्न हिस्सों में जल वितरण करने के लिए वाटर मेन नामक मुख्य पाइप बिछे होते हैं। इन पाइपों द्वारा स्रोत से लाया पानी अंत में नगर पालिका के तहत हर इमारत एवं घर तक पहुंचता है। इस आखिरी उद्देश्य में सफलता प्राप्त करने के लिए ही जल सेवा व्यवस्था का निर्माण किया जाता है। पाइपों का वो क्रम जो वाटर मेन अथवा मुख्य पाइप को घर से जोड़ता है, जल सेवा कहलाता है। सार्वजनिक या सामुदायिक जल व्यवस्थाएं पानी के प्रति लीटर खर्च को नापने के लिए पानी के मीटर का प्रयोग करते हैं। इससे जल निगम पानी के खर्च का बिल बनाने में समर्थ होता है। ये एक सार्वजनिक या सामुदायिक जल व्यवस्था द्वारा सेवित जल सेवा व्यवस्था है। गर्म मौसम वाली जगहों में पाइप आमतौर पर इस प्रकार ही बिछाए जाते हैं। ठंडे मौसम वाले प्रदेशों में बर्फ अथवा अधिक ठंड पड़ने के कारण पाइपों में पानी जम जाता है। ऐसी जगहों में पाइपों को और गहराई में बिछाया जाता है, जिससे उनका बचाव हो सके और उनमें बहता पानी न जमे। निजी व्यवस्थाएं। निजी पानी की व्यवस्थाओं में आमतौर पर घर अथवा इमारत के दायरे के भीतर ही कुआं होता है, जबकि आमतौर पर निजी जल सेवा कनेक्शनों में पानी के मीटर की आवश्यकता नहीं होती। दैनिक पानी का उपयोग नापने के लिए उन्हें लगाया जा सकता है। ये एक निजी जल व्यवस्था से जुड़ा हुआ जल सेवा पाइप है। आइए देखते हैं कि जल सेवा पाइपों द्वारा कुएं से इमारत के अंदर पानी कैसे लाया जा सकता है। कई डिजाइन संभव है, जिनमें कुछ टंकियां पंप हाउस अथवा घर के अंदर स्थापित हो। ये एक भूमिगत टंकी है जिसमें कुएं से लाया पानी जमा किया जाता है। लगभग ऐसे ही डिजाइन की टंकी नगर के मुख्य पाइप से भी जल ले सकती है। यदि सार्वजनिक कनेक्शन ना हो, कभी-कभी स्थिति ऐसी हो जाती है कि घर से जोड़ने के लिए कोई सार्वजनिक जल सेवा उपलब्ध नहीं होती। नलकारों के लिए ये समस्या हल करना काफी कठिन साबित हो सकता है। निजी नलसाजी में नालियों इत्यादि की व्यवस्था करना आसान बात है, परंतु घर के नलों तक पानी उपलब्ध करना कठिन।
ये कार्य और भी कठिन हो जाता है अगर स्रोत पहले से ही स्थापित ना हो। इस स्थिति में पहले एक जल का स्रोत खोजना पड़ता है। आमतौर पर स्रोत कोई नदी या बांध होता है, जहां से पानी को पंप किया जाता है। फिर एक कुआं बनाकर पानी को पाइपों द्वारा उन जगहों तक पहुंचाया जाता है जहां उसकी आवश्यकता हो। वहां पर कुआं या टंकी बनाकर पानी जमा किया जाता है और आवश्यकता अनुसार पंप किया जाता है। कुआं के कनेक्शनों के बारे हम बाद में विस्तार पूर्वक जानकारी प्राप्त करेंगे। जल सेवा पाइप। क्या आपको पता है कि जल सेवा में किस प्रकार के पाइपों का प्रयोग होता है? आइए जल सेवा कनेक्शन में इस्तेमाल होने वाले पाइपों के कुछ फायदे एवं नुकसानों के बारे में पढ़ें। जीआई पाइप पूर्व काल में भारत में अधिकतर नगर निगम के नियमों के अनुसार जस्ता चढ़ा लोहे के पाइपों का जल सेवा व्यवस्था में उपयोग किया जाया था, परंतु इस कार्य के लिए अब पीवीसी पाइपों का ज्यादातर प्रयोग होता है। प्लास्टिक पाइप। कुछ प्रकार प्लास्टिक पाइपों का जल सेवा में ज्यादा प्रयोग होते हैं। आमतौर पर इस्तेमाल होने वाले प्लास्टिक पाइप है सख्त पॉलीविनाइल क्लोराइड पाइप, अधिक घनत्व वाले पॉलीइथिलीन पाइप। प्लास्टिक पाइप के लाभ: हल्के, लचीले, ज्यादा चलते, गलते नहीं। प्लास्टिक पाइप की हानि: आसानी से टूट जाते हैं। वाटर मेन नामक मुख्य पाइपों या कुएं से पाइपों द्वारा जल को इमारत तक पहुंचाने की व्यवस्था जल सेवा व्यवस्था कहलाती है। सार्वजनिक कनेक्शन की जल सेवा व्यवस्था में वाटर मेन या कुएं से पाइपों द्वारा जल को इमारत तक पहुंचाया जाता है। निजी जल सेवा व्यवस्था में आमतौर पर घर या इमारत की भूमि में स्थित कुएं से पानी लिया जाता है। आमतौर पर निजी जल सेवा में वाटर मीटर की जरूरत नहीं पड़ती है। आमतौर पर जल सेवा संस्थावन में पीवीसी पाइपों का उपयोग किया जाता है। सार्वजनिक जल सेवा व्यवस्था वाटर मेन से जुड़ी होती है। निजी जल सेवा व्यवस्था कुएं से जुड़ी होती है। सारांश। अब आप निजी एवं सार्वजनिक जल सेवा व्यवस्थाओं से परिचित हैं और ये समझ चुके हैं कि इन व्यवस्था में पीवीसी पाइप क्यों और कैसे उपयोग होते हैं। धन्यवाद।